Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर वन जो कि एक्सरसाइज 2.1 का है R D Sharma book class nine से। तो यहाँ पे क्या रहा है कि सिंप्लीफाई द फॉलोइंग. तो हमें क्या करना है कि इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर वन में, उन सभी को सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई करने का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर कॉम्प्लेक्स में दिया हुआ है और उसको सिंपल बनाना है। तो कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या हुआ, कॉम्प्लेक्स में देने का मतलब क्या, जैसे कि यहाँ पर a to the power four है, ए और बी क्या है, वेरिएबल्स हैं, और थ्री और फाइव क्या है, कांस्टेंट है, और a to the power four मतलब ए का जो है पावर यहाँ दिया हुआ है फोर, और यहाँ पर भी ए का पावर टू दिया हुआ है। तो ये बताइए ये दोनों वेरिएबल सेम हैं लेकिन अलग अलग दिया हुआ है, अलग अलग जगह पे दिया हुआ है और अलग पावर के साथ दिया हुआ है, इसी को बोल रहा है ये कॉम्प्लेक्स है। और बी भी यहाँ पर देखिए बी क्यूब है, यहाँ पर बी स्क्वायर है, मतलब कि एक ही वेरिएबल है लेकिन दो जगह पे अलग अलग पावर के साथ दिया हुआ है, इसीलिए मैं यहाँ पे बोला है कि ये कॉम्प्लेक्स है, इसको सिंप्लीफाई करिए। तो चलिए सिंप्लीफाई करते हैं। तो सिंप्लीफाई करने के लिए हमारे जितने भी लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स हैं उसका यूज़ करना होगा, ठीक है। चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास है three a to the power four b to the power three whole to the power ten. तो हम लोग पढ़े थे कि जब भी ऐसा रहता है, means x y whole to the power रहता है एम, तो क्या होता है कि जो एम पावर है वह दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, मतलब एक्स में भी और वाई में भी, means x to the power m into y to the power m ऐसा हो जाएगा। तो यहाँ भी ठीक वही काम करेंगे हम। तो थ्री इंटू, यहाँ देखिए कुछ नहीं है तो मतलब इंटू है, ए टू द पावर फोर, ये ए टू द पावर फोर को हम एक क्वांटिटी मानेंगे मतलब एक्स जैसा, और इस पर पावर लगाएंगे हम टेन। क्लियर। सिमिलरली यहाँ पर करेंगे बी क्यूब का पावर हम टेन, फिर मल्टीप्लाइड बाई फाइव, और ए स्क्वायर का पावर हम यहाँ लगा देंगे three, okay, into B square का जो पावर है वो हो जाएगा थ्री, और यहाँ मल्टीप्लाई रहेगा, ठीक है। अब आपने पढ़ा था एक फॉर्मूला कि ए टू द पावर यदि एम रहेगा और whole to the power n रहेगा तो मल्टीप्लाई कर देते हैं एम और एन को, मीन्स एम इंटू एन ऐसा कर देते हैं। तो यहाँ भी वही करेंगे। तो यहाँ पे करते हैं प्रोसीड, क्या होगा, three times a to the power हो जाएगा फोर्टी, क्योंकि फोर इंटू टेन मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा फोर्टी इंटू बी का पावर हो जाएगा three into ten means thirty into five multiplied by a square का होल पावर थ्री है, मतलब टू इंटू थ्री हो जाएगा, मतलब ए टू द पावर हो जाएगा सिक्स मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे हो जाएगा b to the power six. Clear. अब कुछ नहीं करना है, बस क्या करना है कि जो नंबर्स हैं उनको एक साथ मल्टीप्लाई कर दीजिए और जो वेरिएबल्स हैं उनको एक साथ लेकर के जो हमारा फर्स्ट ला है उसका यूज कर दीजिए। देखिए थ्री इंटू फाइव करेंगे क्या मिलेगा फिफ्टीन, ठीक है, सिंपल हो गया ये। अब a to the power forty है और a to the power six है, तो हमने पढ़ा था कि यदि a to the power m होता है into a to the power n होता है तो हम क्या करते हैं, पावर्स को ऐड कर देते हैं, means a to the power m plus n कर देते हैं। तो यहाँ पर क्या करेंगे कि a to the power forty और a to the power six इन दोनों को एक साथ करेंगे जब, तो हमारा हो जाएगा a to the power forty into a to the power six, एक साथ लिख देते हैं इसको। फिर दूसरी बार बी वाले को एक साथ लिख देते हैं और ये हो जाएगा b to the power thirty multiplied by b to the power six. और यहाँ पे जब सॉल्व करेंगे तो मिलेगा हमें फिफ्टीन और यहाँ हो जाएगा a to the power forty six according to this rule, okay. और यहाँ पे हो जाएगा b to the power thirty six according to this rule. So this is our simplification, ये सिंप्लीफाई हो चुका है और दिस इज आवर आंसर. चलिए क्वेश्चन इसी का करते हैं सेकंड। ओके, तो यहाँ पर देखिए क्या है question, two x to the power minus two y to the power three whole to the power three है। तो जैसा यहाँ पर देखिए फॉर्मूला यहाँ पर ये लगेगा m into n into p whole to the power, यदि रहता है, यदि ऐसा रहता है तो ये सारे बेसिस पर क्या होता है, आर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ठीक है। मतलब m to the power r हो जाएगा into n to the power r हो जाएगा into p to the power r हो जाएगा। और यहाँ भी वही चीज़ है, क्या करेंगे, थ्री को हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे टू पर x to the power minus two और y to the power three पर, ठीक है, तीनों पर कर देंगे,
यहाँ पर हो जाएगा two to the power three, ठीक है। फिर हो जाएगा यहाँ पर x to the power minus two whole to the power three, फिर हो जाएगा y to the power three whole to the power three.
ठीक है। अब क्या करना है कि यहाँ पर हो जाएगा, सॉल्व कर सकते हैं two into two into two, क्योंकि टू का और थ्री है तो तीन बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा दो को, एट, ठीक है, शॉर्टकट में कर दिए। अब यहाँ पर दिया हुआ है x to the power minus two into power है यहाँ पर, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, तो कुछ नहीं है, बस मल्टीप्लाई कर दीजिए सिंपल। तो x टू दी पावर हो जाएगा minus two multiplied by three into y to the power, यहाँ भी मल्टीप्लाई करेंगे केवल सिंपल, तो थ्री इंटू थ्री। यहाँ, यहाँ पर कौन सा रूल यूज हुआ है समझिएगा, ए टू दी पावर रहेगा m whole to the power n, तो हो जाता है a to the power m n. तो मतलब कि आपको वो वही जो फोर रूल्स हैं हमारे लॉज हैं उसी को यूज करना है यहाँ पर। तो चलिए यहाँ पर हम कर लेते हैं, तो एट इंटू ये हो जाएगा x to the power minus six into y to the power nine. इसको थोड़ा और सिंपल भाषा में लिखेंगे तो देखिए जो माइनस है उसको प्लस कर दीजिए, means eight y to the power nine whole upon x to the power हो जाएगा सिक्स। तो this is your simplified version of this, okay. तो हमारा यही आंसर है। चलिए इसका थर्ड पार्ट करते हैं। ओके, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है थर्ड, यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से आप देखेंगे तो केवल दो क्वांटिटी दिया हुआ है, दो तरह के। एक तो सिंपल नंबर दिया हुआ है, जैसे कि फोर है, सिक्स है और एट है, ठीक है, ये सिंपल नंबर्स हैं। और यहाँ पर एक एक्सपोनेंट के फॉर्म में दिया हुआ है, देखिए ये टेन का पावर दिया हुआ है, यहाँ भी टेन का पावर दिया हुआ है और यहाँ भी टेन का पावर दिया हुआ है। तो आपको सिंपली करना क्या है कि ये जो नंबर्स दिया हुआ है उनको एक साथ सॉल्व करना है और जो ये टेन का पावर दिया हुआ है इनको एक साथ करना है, बस। यदि सॉल्व कर देंगे एक साथ तो बस हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए सॉल्व करते हैं। तो करेंगे क्या, पहले पहले सारे नंबर्स को एक साथ कर दीजिए, मतलब क्या करेंगे फोर इंटू सिक्स, क्योंकि पावर तो कुछ है नहीं तो डायरेक्टली आप इसको एक साथ रख सकते हैं यहाँ पर, और होल अपान यहाँ पर एट लिख सकते हैं इंटू। अब ये टेन वाले को अलग कर दीजिए separate, means ten to the power ये हो जाएगा सेवन इंटू ये हो जाएगा ten to the power minus five whole upon यहाँ पे हो जाएगा ten to the power four. अब थोड़ा सिंपल दिख रहा होगा आपको। अब करना क्या है कि यहाँ पर सॉल्व कर दीजिए। यहाँ सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, फोर वन जा फोर, यहाँ पर कैंसिल आउट कर सकते हैं आप, ठीक है, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स, ठीक है, मतलब कि यहाँ पे आ गया आपका थ्री मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो पहले ऊपर आप सॉल्व कर लीजिए a to the power m into a to the power n equal to a to the power m plus n वाले रूल से, ठीक है। यहाँ तो क्या हो जाएगा, टेन टू दी पावर हो जाएगा mine seven plus minus five whole upon यहाँ पे हो जाएगा ten to the power four. अब क्या करना होगा, थ्री को वैसे उतार देंगे into ten to the power ten to the power two direct लिखते हैं, ठीक है, टेन टू दी पावर यहाँ पे हो जाएगा फोर। अब यहाँ सॉल्व करेंगे, इसके यहाँ पर कैसे सॉल्व करेंगे, a to the power m upon a to the power n जब रहता है तो ए टू दी पावर हो जाता है एम माइनस एन, मतलब जो एक्सपोनेंट है ये इसमें से माइनस हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ भी वही काम करेंगे और हमारा मिल जाएगा आंसर यहाँ पर अब three into ten to the power two minus four, it means मिल जाएगा three into ten to the power minus two, और यदि माइनस टू को हम प्लस करेंगे तो मिल जाएगा three upon ten to the power two, और इसी को हम एक्सपेंड करेंगे यदि तो मिल जाएगा हमें three upon ten into ten दो बार, मतलब टेन इंटू टेन क्या हो जाएगा हंड्रेड, है कि नहीं। तो हमारा ये हो गया आंसर, क्लियर। ओके, तो ये आपका फोर्थ क्वेश्चन है, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पर फोर दिया हुआ है और फाइव माइनस फाइव दिया हुआ है, टेन दिया हुआ है, मतलब ये नंबर्स हैं और ए बी दो वेरिएबल दिया हुआ है, ठीक है। तो करना क्या है, सिंपली आपको इस तरह से सोचना है कि नंबर्स को एक साथ करके सॉल्व करना है और वेरिएबल्स को एक साथ। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम कि नंबर्स को अलग कर लेंगे, फोर इंटू माइनस फाइव whole upon ten, ठीक है, सिंपल अलग कर लिए, इंटू, देखिए सब कुछ यहाँ मल्टीप्लाई किया गया है, इसीलिए मैं अलग अलग कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है, प्लस माइनस यदि रहता ना तो नहीं कर पाते आप, तो ये ध्यान दीजिएगा। अब क्या करेंगे यहाँ पर, ए जो है यहाँ पर इसको हम अलग करेंगे, तो ए इसको ए इंटू ए कर सकते हैं यहाँ पर, ए मल्टीप्लाइड बाई ए, देखिए ऊपर यहाँ पर ए है, यहाँ पर यह है ए है और पावर कुछ भी नहीं है तो ए इंटू ए कर देंगे होल अपान, यहाँ पर है ए स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाई, और बी को अलग कर दीजिए तो हो जाएगा b square into b cube whole upon b square. यहाँ पे कुछ कैंसिल हो सकता है तो कैंसिल कर दीजिए, ठीक है, टू टू जब फोर, टू फाइव जब टेन, फाइव वन जब फाइव, फाइव वन जब फाइव, मतलब कि ऊपर बचा है टू और माइनस वन बचा है यहाँ पर, मल्टीप्लाई करेंगे तो मिलेगा माइनस टू, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई यहाँ पे देखिए ए इंटू ए क्या हो जाएगा, पावर्स ऐड हो जाते हैं जब बेस बराबर होता है तो, तो यहाँ पे हो जाएगा ए स्क्वायर अपान, ये तो ए स्क्वायर है ही, इंटू यहाँ पे क्या हो जाएगा, पावर्स यहाँ भी ऐड हो जाते हैं तो बी टू दी पावर हो जाएगा five whole upon b square. लेकिन जरूरी नहीं था यहाँ पर ऐड करना, क्योंकि आप नीचे से कैंसिल आउट भी कर सकते थे, बी स्क्वायर बी स्क्वायर दोनों एग्जैक्टली सेम हैं तो कैंसिल आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बी क्यूब डायरेक्टली आ जाता टू मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ पर देखिए अब ये कैंसिल कर सकते हैं बिल्कुल, तो यहाँ पे बचेगा वन, ठीक है, मतलब सेम क्वांटिटी है, कटने पर क्या हो जाएगा, यहाँ भी वन आएगा, यहाँ भी वन आएगा, मतलब वन अपान वन मतलब वन इंटू यहाँ पर माइनस करना पड़ेगा, मीन्स यहाँ पर फार्मूला लगेगा ये वाला a to the power m upon a to the power n, तो क्या हो जाता है a to the power m minus n, तो यहाँ पे हो जाएगा b to the power five minus two means b cube. तो this is your simplified version of this expression, okay, this is your answer. Okay, तो फिफ्थ क्वेश्चन आपका ये है, x square y square whole upon a square b cube whole in bracket power n, ठीक है। तो यहाँ पर करेंगे क्या, देखिए पहले आप क्या करिए कि न्यूमरेटर को और डिनोमिनेटर को दोनों को एक में समझ करके, अलग अलग समझ करके हम n को, n जो पावर है वो डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। मीन्स हम एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को मानेंगे कि एक, एक ही क्वांटिटी है, जैसे p है या q है, मतलब एक सिंपल मानेंगे। मान लीजिए p रहता है, p अपान q है और होल टू दी पावर होता है कोई नंबर, मान लीजिए कि m, तो ये m जो है डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है दोनों पर, मतलब न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी, ऐसा होता है, यही तो रूल है। यहाँ भी वही काम करेंगे, तो क्या करेंगे कि x to the power square y to the power square यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा n, ठीक है, होल अपान नीचे डिनोमिनेटर में भी ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, तो a square b cube whole to the power n distribute हो गया। अब करना क्या है कि अब ये n जो डिस्ट्रीब्यूट, अब यहाँ पर जो है, अब इस n को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे इन दोनों में, तो यहाँ पर भी एन जो है दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, मीन्स हो जाएगा x square whole to the power n into y square whole to the power n whole upon, यहाँ भी डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा नीचे सिमिलरली, तो a square whole to the power n multiplied by b cube whole to the power n. और यहाँ पे सॉल्व जब करेंगे हम तो मिल जाएगा हमारा x to the power two n multiplied by यहाँ मिल जाएगा y to the power two n whole upon, यहाँ मिल जाएगा a to the power two n into b to the power three n. ठीक है, तो this is your final answer. Okay, तो ये आपका है लास्ट सिक्स पार्ट, सॉल्व करते हैं यहाँ पर। देखिए जैसे हम कर रहे थे जो रूल्स लगा कर यहाँ भी वैसे ही करेंगे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह का दिया हुआ है कि x to the power m whole to the power n यदि रहता है तो क्या करते हैं, पावर्स को मल्टीप्लाई कर देते हैं, मीन्स एम इंटू एन हो जाता है। यहाँ भी वही काम करना है, तो यहाँ पर सिंपल ऐसे करना है, a to the power three n minus nine in bracket multiplied by six whole upon, नीचे पावर नहीं लगा हुआ है, ये ध्यान दीजिएगा, ये जो है केवल सिक्स पावर जो है केवल ऊपर वाले में था, a to the power three n minus nine में था, लेकिन नीचे वाले में कुछ पावर नहीं है, तो इसको हम simply as it is two n minus four रख देंगे। ठीक है, अब यहाँ सिक्स से ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे और देखेंगे क्या आ रहा है, तो मल्टीप्लाई करते हैं तो ए टू दी पावर क्या आएगा यहाँ पर सिक्स थ्री जा, देखिए सिक्स से अब दोनों मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यहाँ भी और यहाँ भी, तो पहले सिक्स से करते हैं, इसमें सिक्स थ्री जा एटीन एन माइनस सिक्स नाइन जा fifty four whole upon, clear है। अब क्या करना है कि देखिए a to the power something आ गया यहाँ पर, और यहाँ पर भी a to the power two n minus four आ गया, तो यहाँ पर हम रूल लगाएंगे ये वाला, बी टू दी पावर यदि मान लीजिए एम होता है upon b to the power n होता है, ये दोनों बेस बराबर हैं, तो क्या करते हैं कि पावर्स को माइनस कर देते हैं, मतलब एम में से न्यूमरेटर वाले पावर में से डिनोमिनेटर का जो पावर है वो माइनस कर देते हैं। तो यहाँ भी ठीक वही काम करना है और सिंप्लीफाई हमारा हो जाएगा, मतलब ए टू दी पावर क्या करेंगे, eighteen n minus fifty four में से माइनस कर देंगे in bracket two n minus four. एक बात ध्यान रखिएगा, यहाँ पे जब ये टू एन माइनस फोर को ऊपर ले जाइएगा माइनस करने के लिए तो ब्रैकेट में लेकर जाइएगा, क्योंकि यहाँ पे दो टर्म्स हैं, एक टू एन है और एक माइनस फोर है, तो यदि आप बिना ब्रैकेट के ले जाएंगे तो गलत होने का चांस हंड्रेड परसेंट है। ठीक है, क्योंकि आप प्लस माइनस में मिस्टेक कर देंगे। अब यहाँ पे माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए टू दी पावर हो जाएगा यहाँ पर eighteen n minus fifty four minus, अब देखिए इस माइनस मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पर तो प्लस हो जाएगा प्लस फोर, अब देखिए जो सिमिलर वेरिएबल्स होते हैं उनको एक साथ सॉल्व करते हैं, तो 18n और 2n इसको एक साथ सॉल्व करेंगे तो 18n माइनस टू एन है तो इसमें से माइनस हो जाएगा और फाइनली मिल जाएगा a to the power sixteen n. और यहाँ पर देखिए fifty four minus fifty four है, ये प्लस फोर है, तो यहाँ पर नंबर्स हैं, इनको सॉल्व कर सकते हैं। तो माइनस फिफ्टी फोर में से प्लस फोर होगा तो माइनस फिफ्टी मिलेगा, ठीक है। And this is your answer, this is simplified version of this expression, this is your answer. तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा। यदि आपको समझ में आ रहा है तो बिल्कुल आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो। और यदि कोई भी डाउट अब तक आया है आपको, यदि मुझे लगता है कि आपको डाउट नहीं होगा, यदि डाउट होगा भी तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा ज़रूर, और यदि डाउट नहीं भी है तब भी कमेंट बॉक्स में कुछ लिखेंगे मेरे लिए तो मेरे लिए बहुत अच्छा रहेगा। Thank you so much, bye.